नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन स्टडी में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है gk मॉक टेस्ट। फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन हैं फुल एक्सप्लेनेशन के साथ हम डिस्कस करेंगे। तो थर्टी के लगभग क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, कमेंट सेक्शन में अपने आंसर जरूर शेयर करें कि आपका स्कोर रहा थर्टी में से। और फ्रेंड्स, वीडियो को जरा भी स्किप ना करें क्योंकि आने वाले हर competitive exams में इस वीडियो से भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं gk का mock test. Question number ninety five, the first Indian civil servant was, प्रथम भारतीय लोक सेवक थे। तो देखिए इसमें जो चार ऑप्शन दिए गए हैं फ्रेंड्स, चारों ऑप्शनों में से कोई भी इसका सही आंसर नहीं है। The first Indian civil servant थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। कौन थे फ्रेंड्स? सत्येंद्र नाथ टैगोर जो थे वो प्रथम भारतीय लोक सेवक थे, जो कि रविंद्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे। तो इसमें देखिए ऑप्शन में कोई भी नहीं आंसर दिया गया है, तो राइट आंसर इसका होगा सत्येंद्र नाथ टैगोर। इसी क्वेश्चन से रिलेटेड देखिए, the father of Indian civil service किन्हें कहा जाता है, किन्हें सिविल सेवा का जनक भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है। तो देखिए सिविल सेवा का जनक कहा जाता है, the father of Indian civil service ये कहा जाता है चार्ल्स कॉर्नवालिस को। किसको कहा जाता है? चार्ल्स कॉर्नवालिस को। चार्ल्स कॉर्नवालिस जो हैं ये पहले एकमात्र ऐसे गवर्नर जनरल हैं जिनकी समाधि भारत के गाजीपुर में स्थित है और इन्होंने ही स्थायी बंदोबस्त जो था वो लागू किया था। इसी के साथ देखिए फ्रेंड्स, सी आर दास, इनका पूरा नाम था चितरंजन दास, जिन्हें कि देशबंधु के नाम से संबोधित किया जाता था। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि देशबंधु के नाम से किन्हें संबोधित किया जाता था, तो वो हैं C R Das, Chittaranjan Das. Next question, the red forts of Agra and Delhi are made of red variety of. Agra और दिल्ली का लाल किला किसकी लाल प्रजाति से बना हुआ है? ऑप्शन देखिए, सैंडस्टोन, लोएस, मार्बल या फिर शिस्ट। तो बताइए फ्रेंड्स, आगरा और दिल्ली का लाल किला किसकी लाल प्रजाति से बना हुआ है? राइट आंसर इसका होगा सैंडस्टोन। देखिए ए वाला ये राइट आंसर है। देखिए फ्रेंड्स, आगरा का किला जो है इसका निर्माण करवाया है अकबर ने। जो आगरा का किला है इसको बनवाया है अकबर ने। आपने याद रखना है, आगरा यानी कि ओ से स्टार्ट हो रहा है आगरा, तो इसको बनवाया है ओ से ही शुरू हुआ अकबर, तो इसको शुरू इसका निर्माण करवाया था अकबर ने। और ये जो दिल्ली का जो लाल किला है इसे बनवाया है शाहजहां ने। दिल्ली का जो लाल किला है इसे बनवाया है शाहजहां ने। और इसी लाल किले के अंदर उसने दीवाने आम और दीवाने खास ये वाले विभाग जो थे इनका निर्माण करवाया था। Next question, the enlarged form of volcanic crater is called the. ज्वालामुखी का विस्तृत स्वरूप क्या कहलाता है? ऑप्शन देखिए, लेक क्रेटर, काल्डेरा, फ्यूमासोल या फिर ऑल ऑफ these या सभी। तो बताइए फ्रेंड्स, ज्वालामुखी का जो विस्तृत स्वरूप है वो क्या कहलाता है? The enlarged form of volcanic crater is called. तो राइट आंसर इसका होगा काल्डेरा। देखिए बी वाला ये राइट आंसर होगा। ज्वालामुखी का जो विस्तृत स्वरूप होता है वो कहलाता है caldera. Next question, the horizontal movement of air is called. हवा की समक्षितिज गति क्या कहलाती है? ऑप्शन है wind, jet stream, air mass या फिर प्रेशर बेल्ट। तो बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर इसका क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा विंड, पवन। हवा की जो समक्षितिज गति होती है, the horizontal movement of air is called wind, पवन। ए वाला देखिए राइट आंसर है। साथ में देखिए जो फ्रेंड्स जेट धाराएं जो होती हैं, जेट स्ट्रीम जो होती हैं, ये ऊपरी वायुमंडल में विशेषकर समताप मंडल में तेज गति से बहने वाली हवाएं होती हैं। कहाँ बहती हैं? समताप मंडल में। और ये छः से चौदह किलोमीटर की ऊंचाई पर ये चलती हैं।
Next question, high tides are caused at the time of, उच्च ज्वार किस समय होती है? ऑप्शन देखिए, full moon, new moon, both A and B या फिर नन ऑफ these. बताइए फ्रेंड्स क्या इसका राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर इसका होगा A and B, both A and B दोनों है, यानी कि उच्च ज्वार जो हाई टाइड्स जो होता है ये होता है उच्च पूर्णिमा और अमावस्या के दिन, क्योंकि फ्रेंड्स इस दिन सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी ये तीनों जो हैं ये एक सीध में होते हैं। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ज्वार जो है एक दिन में कितने बार आता है, तो ये आता है दो बार दिन में, लेकिन यह हर बारह घंटे बाद नहीं आता है, बल्कि यह बारह घंटे छब्बीस मिनट के बाद आता है। कब आता है? बारह घंटे छब्बीस मिनट के बाद। यह होता है पृथ्वी और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण। और फ्रेंड्स लघु ज्वार जो होते हैं ये होते हैं कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की अष्टमी को, क्योंकि इस दिन सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के साथ समकोण बनाते हैं, यानी कि समकोण बनाते हैं ये चंद्रमा और ये अर्थ और ये सूर्य, इस प्रकार का कोण बनता है उस दिन शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष वाले दिन ये लघु ज्वार उत्पन्न होते हैं। Next question, which of the following is a tropical grassland, निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है? ऑप्शन देखिए, सवाना, पेम्पास, प्रेयरीज या फिर टैगा। तो बताइए फ्रेंड्स इनमें से कौन सा उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है? राइट आंसर इसका होगा सवाना। देखिए ए वाला राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, सवाना जो है ये ट्रॉपिकल ग्रासलैंड उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। और फ्रेंड्स ये ऑस्ट्रेलिया का घास के मैदान है, सवाना जो है ऑस्ट्रेलिया के घास का मैदान है। और पंपास जो है, पंपास देखिए ये शीतोष्ण घास के मैदान है। ये कैसे हैं? ये शीतोष्ण टेम्परेट ग्रासलैंड है, ये शीतोष्ण घास के मैदान है। और ये पंपास जो है ये है अर्जेंटीना साउथ अफ्रीका में। कहाँ पर पंपास होते हैं ये? अर्जेंटीना साउथ अफ्रीका में। प्रेरीज देखिए, प्रेरीज जो है ये भी शीतोष्ण घास मैदान है, ये भी टेम्परेट ग्रासलैंड है। और ये है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में। कहाँ? संपूर्ण उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में प्रेरीज पाए जाते हैं, कनाडा, यूएसए और मैक्सिको में खासकर ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, the capital of Australia is, Australia की राजधानी। ऑप्शन देखिए सिडनी, कैनबरा, मेलबोर्न या फिर पर्थ। तो बताइए फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया की राजधानी का नाम क्या है? राइट आंसर इसमें होगा कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी जो है वो है कैनबरा, बी वाला ये राइट आंसर होगा। और ये सभी जो हैं ऑस्ट्रेलिया की ये शहर हैं, सिटी हैं। Next question, Mount Everest is located in. Option देखिए इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान या फिर भूटान। आसान क्वेश्चन है फ्रेंड्स। माउंट एवरेस्ट स्थित है नेपाल में, देखिए बी वाला ये राइट आंसर होगा। और माउंट एवरेस्ट जो है इसकी हाइट कितनी है ये आप कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें, माउंट एवरेस्ट की हाइट कितनी है। उसके साथ देखिए जो माउंट एवरेस्ट के बाद जो दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी है वो है के टू। कौन सी है? के टू। और इसकी जो हाइट है वो है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। और तीसरे नंबर की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कंचनजंगा, जो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और फ्रेंड्स इसकी हाइट है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर, जो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और ये जो स्थित है ये है भारत के जम्मू और कश्मीर में की काराकोरम श्रृंखला में ये स्थित है।
Next question, the greater Himalayas are also known as. Greater Himalaya को इस नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन है पीर पंजाल, हिमाद्री, जास्कर रेंज या फिर शिवालिक। तो बताइए फ्रेंड्स, ग्रेट हिमालय को और किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर इसका होगा हिमाद्री। ग्रेट हिमालय को हिमाद्री के नाम से भी जाना जाता है। बी वाला ये राइट आंसर है। Next question, the queen of Himalayas is, या हिमालय की रानी है। देखिए चार ऑप्शन जो दिए गए हैं, हिमालय की रानी, तो देखिए इसमें जो सही आंसर है वो भी नहीं दिया गया है। हिमालय की रानी कहा जाता है फ्रेंड्स दार्जिलिंग को। The queen of Himalaya is Darjeeling. Darjeeling जो वो हिमालय की रानी है। और दार्जिलिंग जो है ये कंचनजंगा रेंज के साथ है, तो शायद यहाँ कंचनजंगा सही हो सकता है, लेकिन सही आंसर इसका होगा दार्जिलिंग। इसके साथ ये वाला क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है, क्वीन ऑफ माउंटेन्स, पहाड़ों की रानी, क्वीन ऑफ माउंटेन किसे कहा जाता है इंडिया में? भारत में क्वीन ऑफ माउंटेन कहा जाता है मसूरी, यूके, उत्तराखंड में स्थित है मसूरी, उसको क्वीन ऑफ माउंटेन भी कहा जाता है। Next question, which of the following rivers empties itself into the Arabian Sea. निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? ऑप्शन देखिए नर्मदा, महानदी, कृष्णा या फिर कावेरी। तो बताइए फ्रेंड्स, अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? राइट आंसर हमारा होगा नर्मदा नदी। देखिए ए वाला ये राइट आंसर है। इसके साथ देखिए फ्रेंड्स, अरब सागर में और कौन कौन सी नदियाँ गिरती हैं? देखिए एक तो नर्मदा हो गई, उसके बाद देखिए ताप्ती, सिंधु, साबरमती, माही नदी और पूर्णा नदी, ये नदियाँ जो हैं अरब सागर में जाकर गिरती हैं। और ये नर्मदा नदी जो है भारत के बिल्कुल मध्य में जाकर बहती है, इसलिए इसे हार्ट ऑफ रिवर्स भी कहा जाता है। तो हार्ट्स ऑफ रिवर किसे कहा जाता है? कहा जाता है नर्मदा नदी को। इसके साथ देखिए महानदी, कृष्णा और कावेरी, ये नदियाँ जो हैं ये गिरती हैं जाकर बंगाल की खाड़ी में। इसके साथ गोदावरी नदी जो है वो भी बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। Next question, the western disturbance originate over the. Western disturbance पश्चिमी विक्षोभ यहाँ उद्भवित होता है। ऑप्शन है आपके Mediterranean Sea, Indian Ocean, Arabian Sea या फिर बे ऑफ बंगाल। तो बताइए फ्रेंड्स, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पश्चिमी विक्षोभ कहाँ उद्भवित होता है? राइट आंसर इसका होगा मेडिट्रेनियन सी, भूमध्य सागर में। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पश्चिमी विक्षोभ जो है उद्भवित होता है भूमध्य सागर में। और इसी क्वेश्चन से एक क्वेश्चन आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर शेयर करें। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा एक ऐसा महासागर है जो कि त्रिभुजाकार जिसकी आकृति है? कमेंट सेक्शन में अपना आंसर शेयर करें, त्रिभुजा आकार किस महासागर की आकृति है? Next question, which of the following soil is the most fertile. निम्नलिखित में से कौन सी मृदा सर्वाधिक उर्वरक है? ऑप्शन देखिए black soil, alluvial soil, red soil या फिर लेटराइट सॉइल। काली मृदा, जलोढ़ मृदा, लाल मृदा या फिर लेटराइट मृदा। राइट आंसर इसका होगा फ्रेंड्स जलोढ़ मृदा, अलूवियल सॉइल। ये जो है ये सर्वाधिक सबसे ज़्यादा ये उर्वरक मृदा होती है। बी वाला ये राइट आंसर होगा। Next question, the first nuclear power station in India is established at. Bharat में प्रथम नाभिकीय पावर स्टेशन कहाँ स्थापित हुआ? ऑप्शन देखिए तारापुर, कलपक्कम, कोटा या फिर नरोरा। तो बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा इसका? तो इसका राइट आंसर होगा तारापुर, ए वाला देखिए राइट आंसर है। भारत में जो प्रथम नाभिकीय पावर स्टेशन है ये स्थापित हुआ था तारापुर में, जिसे कि टैप्स भी कहा जाता है, Tarapur atomic power station TAPS.
ये था भारत का पहला नाभिकीय पावर स्टेशन। फ्रेंड्स, भारत में टोटल जो न्यूक्लियर पावर स्टेशन है वो हैं 22। कितने हैं? 22 न्यूक्लियर पावर स्टेशन है भारत में। और भारत का जो सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो है कुंडनकुलम, तमिलनाडु में। क्या नाम है उसका? कुंडनकुलम। भारत का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट कुंडनकुलम, ये तमिलनाडु में स्थित है। Next question, which of the following is also called white coal? निम्नलिखित में से किसे सफ़ेद कोयला भी कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, petroleum, natural gas, hydro electricity या फिर यूरेनियम। तो बताइए फ्रेंड्स, किसे सफ़ेद कोयला कहा जाता है? राइट आंसर इसका होगा फ्रेंड्स हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। जल विद्युत जो होती है इसे सफ़ेद कोयला भी कहा जाता है। सी वाला ये हमारा राइट आंसर होगा hydro electricity. Next question, which of the following lakes in India is known for its prawn production? निम्नलिखित में से भारत की कौन सी झील झींगा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन देखिए, Wular lake, Sambhar lake, Chilka lake या फिर नन ऑफ these. तो बताइए फ्रेंड्स, राइट आंसर इसका क्या होगा? झींगा उत्पादन के लिए कौन सी झील जो है वो प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर होगा इसका चिल्का झील। देखिए सी वाला ये राइट आंसर है। और चिल्का झील जो है ये है उड़ीसा में। कहाँ पर है ये? उड़ीसा में ये झील स्थित है। और इसी के साथ देखिए फ्रेंड्स, बुलर झील जो है भारत की सबसे बड़ी जो है ताजे और मीठे पानी की झील वो है बुलर झील, और ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर श्रीनगर में स्थित है बुलर झील। और सांबर झील जो है सबसे बड़ी भारत की खारे पानी की झील है और यह राजस्थान में स्थित है और राजस्थान में सबसे ज़्यादा नमक का उत्पादन इसी झील में किया जाता है। Next question, the instrument measuring the intensity of sound is called. ध्वनि की तीव्रता नापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? ऑप्शन देखिए, ऑडियोमीटर, एनेमोमीटर, सोनोमीटर या फिर अल्टीमीटर। तो बताइए फ्रेंड्स, ध्वनि की तीव्रता नापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? राइट आंसर होगा ऑडियोमीटर। देखिए ए वाला ही राइट आंसर होगा। इसके साथ देखिए फ्रेंड्स, एनिमोमीटर जो है, एनिमोमीटर का यूज़ किया जाता है विंड स्पीड को मेजर करने के लिए, विंड स्पीड को नापने के लिए, हवा की गति को नापने के लिए एनिमोमीटर का यूज़ किया जाता है। और सोनोमीटर जो है फ्रेंड्स, सोनोमीटर, सोनोमीटर का उपयोग किया जाता है तार में कंपन के नियम का अध्ययन करने के लिए। जैसे कि तार है, इसका कंपन, वाइब्रेशन को देखने के लिए सोनोमीटर का यूज़ किया जाता है। और अल्टीमीटर जो है फ्रेंड्स, अल्टीमीटर का यूज़ किया जाता है ऊंचाई को मापने के लिए। हवाई जहाज़ों में इसका ज़्यादा प्रयोग किया जाता है अल्टीमीटर का, ये ऊंचाई को नापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। Next question, concave lens is also known as, एक अवतल लेंस को यह भी कहते हैं। ऑप्शन देखिए, converging lens, diverging lens, simple lens या फिर नन ऑफ दीज. बताइए फ्रेंड्स, क्या इसका राइट आंसर होगा? अभिसारी लेंस, अपसारी लेंस, साधारण लेंस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एक जो कनकेव लेंस जो होता है फ्रेंड्स, उसको कहते हैं डाइवर्जिंग लेंस, अपसारी लेंस। देखिए बी वाला ये राइट आंसर होगा। और अभिसारी लेंस जो है friends, converging lens, converging lens किसको कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं? अभिसारी लेंस कहते हैं कन्वेक्स लेंस को। उत्तल लेंस जो होता है, उत्तल लेंस जो होता है उसे कन्वर्जिंग लेंस या अभिसारी लेंस भी कहा जाता है।
सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है? देखिए ऑप्शन है nuclear fission, nuclear fusion, radioactivity या फिर नन ऑफ दिस। बताइए फ्रेंड्स सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो राइट आंसर इसमें होगा न्यूक्लियर फ्यूजन। देखिए नाभिकीय संलयन, बी वाला ये हमारा राइट आंसर होगा। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि परमाणु ऊर्जा का स्रोत क्या है, what is the source of nuclear power, तो नाभिकीय विखंडन, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है ये राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स यदि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें और साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विच इज़ मोस्ट इलास्टिक, कौन सर्वाधिक प्रत्यास्थ लचीला है? ऑप्शन देखिए पेपर, ग्लास, रबड़ या फिर स्टील। तो बताइए फ्रेंड्स इनमें से विच इज़ मोस्ट इलास्टिक, कौन सर्वाधिक प्रत्यास्थ या लचीला है? राइट आंसर हमारा होगा स्टील। देखिए डी वाला ये राइट आंसर है। Next question, sun heats earth by, सूर्य पृथ्वी को किसके द्वारा उष्मा देता है? ऑप्शन देखिए रेडिएशन, कंडक्शन, कन्वेक्शन या फिर नन ऑफ दीज। बताइए फ्रेंड्स सूर्य पृथ्वी को किसके द्वारा उष्मा देता है? Sun heats earth by, right answer इसका होगा रेडिएशन, विकिरण। देखिए ए वाला ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, which is a synthetic polymer, कौन सा संश्लेषित पॉलीमर है? देखिए ऑप्शन दिए है नाइलॉन, ग्लाइकोजन, स्टार्च या फिर कपास। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है सिंथेटिक पॉलीमर है? राइट आंसर इसका होगा फ्रेंड्स नाइलॉन, ए वाला देखिए राइट आंसर, नाइलॉन जो है सिंथेटिक पॉलीमर है। इसके साथ देखिए कौन कौन से सिंथेटिक पॉलीमर होते हैं। एक नाइलॉन हो गया देखिए, पॉलीथिलीन, पॉलिस्टर, टेफ्लॉन और एपॉक्सी, ये जो होते हैं ये हैं सिंथेटिक पॉलीमर। इसके साथ देखिए फ्रेंड्स स्टार्च, स्टार्च जो है ग्लूकोज या ग्लाइकोजन, इसी का ये बहुलक है, इसी का पॉलीमर है और यह पौधों में पाया जाता है। इसके साथ देखिए फ्रेंड्स कॉटन, कपास जो है नेचुरल पॉलीमर है। Next question, the highest calorific value is provided by which of the following fuel. निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन सर्वाधिक कैलोरीफिक मूल्य प्रदान करता है? ऑप्शन देखिए वुड, केरोसिन, कोल या फिर नेचुरल गैस। तो बताइए फ्रेंड्स क्या इसका राइट आंसर होगा? कौन सा इनमें चार ऑप्शन में से कौन सा ईंधन जो है वो सर्वाधिक कैलोरीफिक मूल्य, सर्वाधिक कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो प्रोवाइड करता है? राइट आंसर इसका होगा नेचुरल गैस। देखिए डी वाला ये राइट आंसर है। तो इन चार ऑप्शन में से नेचुरल गैस तो सही आंसर है। और यदि फ्रेंड्स अगर क्वेश्चन साधारण रूप से पूछा होता the highest calorific value is provided, कौन सा ईंधन सर्वाधिक कैलोरीफिक मूल्य प्रदान करता है, तो वो होता है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जो होता है सबसे ज़्यादा जो है कैलोरीफिक मूल्य जो है, कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो प्रोवाइड करता है hydrogen. Next question, solid carbon dioxide is called, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहलाता है। ऑप्शन देखिए क्वार्टज, क्रिप्टोन, जेनोन या फिर ड्राई आइस। तो बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा इसका? The solid carbon dioxide, right answer होगा ड्राई आइस, शुष्क बर्फ। शुष्क बर्फ जो होती है इसे सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड भी कहा जाता है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट देखिए, apiculture is associated with, apiculture संबंधित है। देखिए ऑप्शन है हनीबी, फिश, सिल्क वॉर्म या फिर लैक इंसेक्ट।
तो राइट आंसर बताइए फ्रेंड्स, एपीकल्चर किससे संबंधित है? तो एपीकल्चर संबंधित है हनी बी से। देखिए ए वाला ये राइट आंसर होगा, हनी बी या फिर बी कीपिंग। मधुमक्खी पालन जो होता है इसे बोलते हैं एपीकल्चर। दूसरे नंबर पर देखिए फिश जो दिया हुआ है, फिश पीसी कल्चर जो है ये संबंधित है। Pisciculture is associated with fish, यानी कि मत्स्य पालन, मछली पालन जो होता है उसे बोलते हैं पीसी कल्चर। उसके साथ देखिए सिल्क वॉर्म, रेशम के कीड़े, रेशम पालन, रेशम कीट पालन को बोलते हैं सेरीकल्चर। क्या बोलते हैं? सेरीकल्चर, ठीक है। और देखिए लाख कीट जो होता है, लाख कीट पालन जो होता है, लाख कीट, इससे एक प्रकार का पदार्थ निकलता है लाख कीट। ये जो कीट होते हैं ये पौधों पर बिठाए जाते हैं और एक प्रकार का ये पदार्थ निकालते हैं जिसे लाख बोलते हैं। और इनसे जो मटेरियल बनता है, जैसे लाख की चूड़ियाँ हो गई, और जो कॉस्मेटिक सामान होता है, श्रृंगार का सामान होता है, पॉलिश करने का सामान जो होता है, ये इसी चीज़ से बनता है, लाख से। Next question, sleeping sickness is cause due to the bite of, किसके काटने से निद्रा रोग होता है? ऑप्शन देखिए sand fly, bite fly, fruit fly या फिर नन ऑफ this. तो बताइए फ्रेंड्स, स्लीपिंग सिकनेस किसके कारण काटने से होता है? राइट आंसर इसका होगा नन ऑफ दिस, डी वाला देखिए राइट आंसर होगा, क्योंकि इन तीनों में से राइट आंसर कोई भी नहीं। फ्रेंड्स स्लीपिंग सिकनेस यानी कि निद्रा रोग ये होता है सेट्सी फ्लाई के द्वारा। कौन सी फ्लाई होती है वो? Tsetse fly, T S E T S E, tsetse fly के काटने से निद्रा रोग होता है और यह अफ्रीका में ज़्यादातर ये मक्खी पाई जाती है। Next question, which is a flightless bird, कौन सा उड्डयन विहीन पक्षी है? ऑप्शन देखिए काइट, ईगल, एमू या फिर फाउल। बताइए फ्रेंड्स इन चारों में ऑप्शन में से क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर इसका होगा एमू, सी वाला देखिए राइट आंसर होगा। ये वाला पक्षी जो है ये फ्लाइटलेस बर्ड होता है। इसके साथ लिखिए कौन कौन से फ्लाइटलेस बर्ड और होते हैं, जैसे ऑस्ट्रिच हो गया, एमू ये हो गया, कैसोवेरी हो गया, रहिया हो गया, कीवी और पेंगुइन। ये वाले पक्षी जो होते हैं ये फ्लाइटलेस बर्ड बोलते हैं इनको, ये उड़ नहीं सकते हैं। Next question, fats in human body stored in, मानव शरीर में वसा संग्रहित होता है। ऑप्शन देखिए लीवर, पेनक्रियाज, किडनी या फिर नन ऑफ दिस. बताइए फ्रेंड्स मानव शरीर में वसा कहाँ संग्रहित होता है? Fats in human body stored, तो राइट आंसर इसका होगा नन ऑफ दिस, डी वाला देखिए राइट आंसर है फ्रेंड्स, क्योंकि मानव शरीर में जो वसा संग्रहित होता है, जो फैट्स जो स्टोर होता है, ये होता है एडिपोज टिश्यू में, बसी ऊतक में, एडिपोज टिश्यू में ये स्टोर होता है, तो इसमें none of this right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the glucose level in the blood is controlled by, रक्त में शर्करा या ग्लूकोज का स्तर नियंत्रित होता है तो किसके द्वारा? ऑप्शन देखिए थायरॉक्सिन द्वारा, इंसुलिन, सोमेटोट्रोपिन द्वारा या फिर प्रोलेक्टिन द्वारा। राइट आंसर इसका होगा फ्रेंड्स इंसुलिन के द्वारा। रक्त में जो शर्करा या ग्लूकोज होता है उसका स्तर जो है ये नियंत्रित होता है इंसुलिन द्वारा, बी वाला ये राइट आंसर है। Next question, excess of water in body result in, शरीर में जल की अधिक मात्रा से होता है। ऑप्शन देखिए एनीमिया, मरुक्रमक, शोफ या फिर स्कर्बी। तो बताइए फ्रेंड्स शरीर में जल की अधिक मात्रा से क्या होता है? राइट आंसर इसका होगा एडिमा, शोफ। देखिए सी वाला ये राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which is a contagious disease, कौन सा संसर्गजन्य रोग है? ऑप्शन देखिए वेरी वेरी, पेलाग्रा, डिप्थेरिया या फिर स्कर्बी। तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा कॉन्टेजियस डिसीज है इनमें से? तो राइट आंसर इसका होगा डिप्थीरिया। देखिए सी वाला ये राइट आंसर। डिप्थीरिया जो है ये संसर्गजन्य यानी कि कॉन्टेजियस डिसीज है और यह गले में इन्फेक्शन से संबंधित तो डिसीज होता है डिप्थीरिया, गले में इन्फेक्शन से संबंधित। उसके साथ देखिए बेरी बेरी जो होता है, बेरी बेरी रोग होता है विटामिन बी की कमी से। स्कर्बी जो होता है विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्बी। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज की वीडियो बस आई यहीं तक। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने आंसर जरूर शेयर करें और अपना स्कोर भी साथ में जरूर शेयर करें। जल्दी ही मिलेंगे इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching patiently.